दोस्तों php के इस फ्री कोर्स में आप सबका स्वागत है, जहां पर आज हम कवर करने वाले हैं php का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि है get and post method. देखो, अभी तक हमने php में बहुत चीजें कवर की और वो सब चीजें बहुत ही ज्यादा बेसिक्स थे, लेकिन आज के इस वीडियो में जो टर्म आप सीखने वाले हो उसके बाद php के प्रॉपर प्रैक्टिकल्स आप स्टार्ट करोगे, तो ये जो वीडियो है वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। अब यहाँ पे एक चीज मैं आपको क्लियर कर देता हूँ कि इस वीडियो में हम क्या क्या चीजें सीखने वाले हैं। देखो, सबसे पहली चीज तो हम सीखेंगे कि जो GET और POST Method जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, इनका यूज क्या है, क्यों सीख रहे हैं हम ये, और इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है जिसे मैं वीडियो में बता रहा हूँ कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। दूसरा टर्म हम यहाँ समझेंगे कि जो दो methods है, GET और पोस्ट, इन दोनों में क्या डिफरेंस है और आपको कौन सा वाला सबसे ज्यादा यूज करना चाहिए। तीसरा बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म जो कि आपके लिए तब काम आएगा जब आप किसी कंपनी के लिए या फिर किसी क्लाइंट के लिए आप प्रोजेक्ट बना रहे होंगे, जो कि है सिक्योरिटी टर्म। बहुत लोगों को ये चीज नहीं पता होती कि GET और पोस्ट जो ये दो मेथड है उनमें से उन्हें कौन सा मेथड यूज करना चाहिए जो कि सिक्योरिटी पर्पज से सही रहता है। मतलब अगर आप कभी भी सिक्योरिटी रिलेटेड टर्म में इन methods का यूज कर रहे हो तो आपको GET और POST Method में से कौन सा यूज करना चाहिए ये भी आप इस वीडियो में समझने वाले हो। और तीसरा बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म जो कि है प्रैक्टिकल। मतलब ये जो भी हमारे टर्म्स है, जिन जिन चीजों की आज हम बात करने वाले हैं, जिन जिन चीजों को आज हम सीखने वाले हैं, सब कुछ प्रॉपर प्रैक्टिकल हम करके देखेंगे। तो ये जो वीडियो है वो आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। आपसे बस इतनी सी रिक्वेस्ट है कि अगर ये वीडियो आपको यूजफुल और इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं इस वीडियो को। अब यहाँ पे शुरुआत करते हैं सबसे पहले सवाल से कि ये जो हमारा टॉपिक है GET और POST Method, ये क्या है, क्यों आपको इसे सीखना है, क्या इसका इंपॉर्टेंट है, ये चीज क्लियर करते हैं। देखो, आप जो चीज सीख रहे हो क्या है, वेब डेवलपमेंट, मतलब जिसमें आप क्या करते हो, वेबसाइट बनाना सीख रहे हो, राइट। अब यहाँ पे मान लो कि आपने एक वेबसाइट बनाई। अब ये वेबसाइट में आपने लोगों को बोला कि अगर आप हमारी वेबसाइट पे आ रहे हो आपको अकाउंट क्रिएट करना है, जैसे कि फेसबुक पे होता है, गूगल अकाउंट पे होता है, तो डिफरेंट प्लेसेस पे हम देखते हैं कि पहले आपको रजिस्टर्ड करना है, राइट। तो आपने क्या किया, एक यहाँ पे रजिस्ट्रेशन फॉर्म बनाया जहां पे लिखा है क्रिएट एन अकाउंट, पहला नाम डालो, लास्ट नेम डालो, मोबाइल नंबर, न्यू पासवर्ड, ये सब चीजें। अब यहाँ पे एक पॉइंट समझना, ये जितनी भी चीजें हैं ये किसके लिए, क्लाइंट के लिए। मतलब क्लाइंट इसमें अपना नाम लिखेगा, लास्ट नेम लिखेगा, मोबाइल नंबर लिखेगा, ईमेल एड्रेस लिखेगा, पासवर्ड लिखेगा। इसके बाद ये डेटा आपको चाहिए होगा अपनी php file में, ताकि आप इसे मॉडिफाई कर सको, उस यूजर को ऐड कर सको डेटाबेस में, उस यूजर के डेटा पे आपको रिस्ट्रिक्शन लगाना है, मॉडिफिकेशन करना है, जो भी एक्सेस देना, वो सब चीजें कर सको। तो उन चीजों के लिए क्या होगा, पहले आपको ये जो डेटा है वो php वाली फाइल में लेके आना पड़ेगा, मतलब ये जो भी डेटा क्लाइंट डाल रहा है वो क्या है, हमें php की फाइल में लेके आना है ताकि हम उसे डेटाबेस तक भेज सके। तो अगर आपको जावास्क्रिप्ट की फाइल में से php में डेटा लेके आना है, उसके लिए ही हम ये जो GET और POST method है उसका यूज करते हैं। मतलब आपने जावास्क्रिप्ट का कोड लिखा जिसकी मदद से आपने फॉर्म बनाया, अब उस फॉर्म में आपको कुछ भी करना है, मतलब जो भी क्लाइंट डेटा डालेगा उस डेटा को आपको डेटाबेस तक पहुंचाना है, उस डेटा को आपको मॉडिफाई करना है, उस डेटा को आपको एक्सेस देना है। उन सब चीजों के लिए पहले आपको डेटा php की फाइल तक लाना पड़ेगा और php की फाइल तक इस इनपुट ब्लॉक से डेटा लाने के लिए हम इन methods का यूज करते हैं। आई होप कि इतना पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा। मतलब अगर यूजर ने यहाँ पे लिखा राहुल और लास्ट नेम में लिखा चौधरी, तो ये जो राहुल लिखा, चौधरी लिखा, मोबाइल नंबर लिखा, पासवर्ड लिखा, ये सब पहले मुझे अपनी php file में लाना पड़ेगा और php file में लाने के लिए हम इन methods का यूज करते हैं। इसके अलावा भी और methods हैं, बट GET और POST ही मेनली यूज होता है और इन्हीं के बारे में आपको ज्यादातर बताया जाता है, तो हम इसी methods पे ही फोकस कर रहे हैं। अब थ्योरिकल तो ये चीज आपको समझ में आ गई। हम क्या करते हैं, सीधा चलते हैं नोटपैड प्लस प्लस में, जहां पे इस कोड को मैं लिखता हूँ और इसका प्रॉपर प्रैक्टिकल मैं आपको शो करता हूँ। तो नॉर्मली आ जाते हैं नोटपैड प्लस प्लस पे। यहाँ पे आप देख रहे हो कि मैंने कुछ सेट ऑफ कोड लिखे हुए हैं, क्या है मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। दूसरा, यहाँ पे हमने php की फाइल यहाँ पे खोली हुई है, मतलब कि बेसिकली जो हमारा XAMPP सॉफ्टवेयर है जिसे हमने इंस्टॉल किया हुआ है, उसे मैंने यहाँ पे आप देखोगे तो मैंने यहाँ पे जो अपाचे सर्वर है उसको यहाँ पे ऑन किया हुआ है और इसके बाद यहाँ पे हमने php की जो हमारी फाइल है लोकल होस्ट में जाके वो मैंने यहाँ पे खोला हुआ है। अब सबसे पहले तो आप ये समझो कि मैंने नोटपैड प्लस प्लस में किया क्या किया। यहाँ पे नॉर्मली आप देखोगे तो मैंने HTML head, title, body, जो चीजें हम नॉर्मल सिंटेक्स है वो हमने लिखा हुआ है। और मैं क्या करता हूँ, मैं इसको डिलीट कर देता हूँ ताकि मैं ये चीज आपको दोबारा से समझा सकूँ, वो ज्यादा बेटर रहेगा। तो हम यहाँ पे लिखते हैं पहले फॉर्म, हमने सिंपल क्या लिखा, फॉर्म। बेसिकली जब भी आप लॉगिन पेज बनाते हो तो वहां पे हम फॉर्म से शुरू करते हैं, तो हमने यहाँ पे फॉर्म लिखा। इसके बाद हम दो इनपुट ले लेते हैं, जैसे कि आप यहाँ देख रहे हो मैं इसे रिलोड कर देता हूँ। अभी तो मैंने ये इरेज कर दिया तो यहाँ पे कुछ नहीं है। यहाँ पे आते हैं, सबसे पहले एक ब्लॉक बना लेते हैं यूजर नेम के नाम से। हमने यहाँ लिखा यूजर नेम और यहाँ पे लिखा इनपुट टाइप इक्वल टेक्स्ट, ठीक है, और हमने किया इसको क्लोज। फिर यहाँ पे मैं एक ब्लॉक बना देता हूँ पासवर्ड का, हमने यहाँ पे लिखा इनपुट टाइप इक्वल पासवर्ड, ठीक है, और हमने किया इसको क्लोज। और इसके बाद हम यहाँ पे लिखते हैं इनपुट टाइप इक्वल सबमिट और हमने किया इसको क्लोज। कंट्रोल एस करेंगे, यहाँ पे आएंगे, कर दिया रिलोड। तो यहाँ पे नॉर्मली यूजर नेम पासवर्ड का ब्लॉक आपके सामने आ जाता है। अब यहाँ पे मुझे करना क्या है, मुझे ये जो php वाली फाइल है जो कि है practice.php, इसमें भी जो चीज मैंने लिखी है मैं उसको डिलीट कर दे रहा हूँ, बिल्कुल ब्लैंक कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो मेरी फाइल है practice.php, इससे इसको लिंक करना है। तो लिंक करने के लिए हम क्या करते हैं, हम फॉर्म के अंदर आते हैं और यहाँ पे हम लिखते हैं एक्शन। एक्शन क्या है कि जब मैं सबमिट पे क्लिक करूँ तो ये एक्शन कॉल हो। तो मैंने यहाँ पे लिखा एक्शन इक्वल और जो भी मेरी php की फाइल है उसको हम यहाँ पे लिंक करेंगे। तो practice.php मैंने यहाँ पे डाला।
इसके बाद दूसरी चीज इसमें पूछा जाता है, जो दूसरा एट्रीब्यूट है वो होता है मेथड का। दो मेथड मैंने बताया आपको, एक GET और एक पोस्ट। पहले GET समझते हैं फिर पोस्ट समझते हैं। तो मैंने यहाँ पे सीधा लिखा मेथड इक्वल और यहाँ पे मैंने लिख दिया GET, ठीक है, सिंपल मैंने यहाँ पे GET इस तरीके से लिख दिया। अब मैं करता हूँ कंट्रोल एस, यहाँ पे आता हूँ, कर देता हूँ रिलोड। तो हमने यहाँ लिखा मेथड GET और ये हमारा जो कोड है, सिंपल कोड जो है वो यहाँ तक हमारा हो गया। मैं इसको थोड़ा सा आगे बढ़ा रहा हूँ फिलहाल के लिए ताकि एक प्रॉपर फॉर्मेट यहाँ पे शो। ये रहा हमारा सेटअप कोड जो कि ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे हो। अब आते हैं प्रैक्टिस डॉट php में कि अगर यूजर या जो क्लाइंट है वो इसमें कोई भी डेटा डालेगा यूजर नेम में, पासवर्ड में, तो वो डेटा मुझे अपने पास चाहिए। तो अपने पास कैसे आएगा? तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ php के सिंटैक्स को हम लिखेंगे। हमने लिखा php का सिंटैक्स। इसके बाद हम एक यहाँ पे सिंपल कीवर्ड यूज करने वाले हैं जो कि है प्री। नॉर्मली आपने html में प्री सेक्शन पढ़ा होगा जो कि प्रॉपर सीक्वेंस में डेटा को रीड करने के लिए यूज करते हैं। तो हमने यहाँ पे प्री टैग डाल दिया कुछ इस तरीके से, ठीक है। फिर हम यहाँ पे आते हैं और प्रिंट are दिया। ये जावास्क्रिप्ट का जब सेक्शन हम पढ़ रहे थे तब भी हमने इसका यूज देखा था। तो प्रिंट are हम यहाँ पे डालते हैं और इसके बाद जो हमारा मेथड है वो हम डाल देंगे। तो डॉलर का सिंबल देना आपको और फिर आपको जो GET मेथड है वो यहाँ पे लिखना है। इसके बाद फिर ई को यहाँ पे हम क्लोज कर देंगे, यानी जो प्री टैग हमने ऑन किया है उसको हम क्लोज कर देंगे। तो हमने यहाँ पे लिखा प्री और हमने किया इसको क्लोज। तो ये नॉर्मली मैंने एक सिंटैक्स लिखा है प्रिंट are, जिसकी मदद से ये जो हमारा जो भी यूजर इसमें डेटा डालेगा उसको प्रिंट करके हमें शो कर देगा। इसका प्रॉपर हमें आगे क्या करना है, कैसे क्या करना है, डेटाबेस तक कैसे पहुंचाना है, वो चीज आप आगे की वीडियो में सीखोगे। अभी हम क्या कर रहे हैं कि हमारी php की फाइल और यहाँ पे जो हमारी html की फाइल है दोनों को आपस में लिंक कर रहे हैं GET या POST method से। तो फिलहाल हमने इतना किया, कंट्रोल एस करते हैं, यहाँ पे आते हैं, कर देते हैं रिलोड। एक बार चेक करते हैं कि हमारा कोड काम कर रहा है नहीं कर रहा। यूजर नेम पे आए, मैंने यहाँ पे यूजर नेम लिखा राहुल, पासवर्ड में मैं कुछ भी पासवर्ड डाल देता हूँ और मैं करता हूँ सबमिट पे क्लिक। अब जैसे मैं यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे अरे तो लिख के आ गया प्रिंट are की वजह से, लेकिन इसके अंदर जो डेटा मैंने डाला है, जैसे कि मैंने यूजर नेम डाला था और मैंने पासवर्ड डाला था, उन दोनों में से कोई भी चीज मुझे शो नहीं कर रहा। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि इससे मैंने बताया नहीं कि जो डेटा मैंने डाला वो डेटा एक्चुअल में है क्या। मतलब मैंने यूजर नेम लिखा लेकिन इसे तो नहीं पता मैंने यूजर नेम लिखा है। यूजर नेम अगर php की फाइल तक पहुंच रहा है तो मुझे किस वे में रिप्रेजेंट करेगा कि ये नाम है, ये पासवर्ड है, ये रोल नंबर है, ये ये वाला फील्ड है, ये मैंने इसको बताया नहीं है। इसके लिए क्या करना होता है, देखो आप आओ अपनी html वाली फाइल में, यहाँ पे जो आपने इनपुट टाइप टेक्स्ट जो कि पार्ट ऑफ यूजर नेम है, यहाँ पे हम इसको बता देते हैं कि इसके अंदर जो भी डेटा डाला जाएगा उसका हम एक नाम दे देते हैं यहाँ पे। तो नाम मैंने डाल दिया सपोज यूजर डेटा या फिर यूजर नेम ही लिख देते हैं, जैसा एज it is है, जो भी आप लिखना चाहो लिख सकते हो।
पासवर्ड में हम दोबारा इसका नाम दे देते हैं कि इसमें जो भी डेटा डाला जाएगा उसका क्या नाम होना चाहिए, उसका नाम होना चाहिए पासकोड। अब यहाँ पे मैं पासवर्ड भी लिख सकता था, लेकिन मैं पासकोड इसलिए लिख रहा हूँ ताकि आपको ये समझ में आ जाए कि जरूरी नहीं कि जो चीज यहाँ पे लिखी है वही आपको लिखना है। इसमें जैसे आप डेटा को फीड करना चाह रहे हो, मतलब जैसे डेटा को आप लेना चाह रहे हो, नाम, फादर्स नेम या फिर कुछ भी और ब्लॉक नाम देके आप ले सकते हो। तो कंट्रोल एस किया, यहाँ पे आएंगे, रिलोड करेंगे और हम क्या करेंगे, इसको बैक लेके चलते हैं, रिलोड कर देते हैं। दोबारा से मैं डेटा डालता हूँ, तो मैंने यहाँ पे लिखा राहुल, पासवर्ड में मैं यहाँ पे डाल देता हूँ कुछ भी, इस तरीके से मैंने पासवर्ड डाला। अब जैसे मैं सबमिट पे क्लिक करूंगा, आप देखो मुझे क्या बता रहा है, यूजर नेम राहुल और पासकोड, जैसा कि मैंने यहाँ पे इसका नाम दिया है वो आपने ये लिखा हुआ है। तो बेसिकली क्या है कि अब जो भी क्लाइंट ने डेटा डाला वो मेरे पास इस तरीके से आ गया, मतलब डेटाबेस में मैं वो डेटा कैसे चाह रहा हूँ वो इस बिहाफ पे डिपेंड करता है, इस नेम के बिहाफ पे। देखो नेम मैंने लिखा है यूजर नेम, तो यहाँ यूजर नेम लिख के आ रहा है। अगर मैं यहाँ पे लिख दूंगा माई नेम, सपोज मैंने यहाँ पे लिख दिया माई नेम और मैं कंट्रोल एस करता हूँ, यहाँ पे आता हूँ, दोबारा से आता हूँ, रिलोड कर देता हूँ, दोबारा वही नाम लिख लिया मैंने राहुल, और मैं यहाँ पे आता हूँ, कुछ भी पासवर्ड डाल देता हूँ, मैं मैं करता हूँ सबमिट। तो अब यहाँ पे क्या लिख के आ रहा है, माई नेम। तो बेसिकली जो नाम हम दे रहे हैं वो हम दे रहे हैं उस डेटा के लिए, उस ब्लॉक ऑफ डेटा के लिए जो हमें चाहिए। अब जरूरी नहीं है कि यहाँ पे यूजर नेम लिखा है तो आपको यूजर नेम ही लिखना है, आपके ऊपर है जिस वे में आपको डेटा चाहिए, जिस नाम के साथ आपको डेटा चाहिए वो नाम आप इसे दे सकते हो। इतनी चीज क्लियर हो गई। तो यहाँ पे हमने किस मेथड का यूज किया, हमने मेथड का यूज किया GET. अब यहाँ पे बात करते हैं POST Method की। तो इसमें कोई बहुत बिग डील नहीं है कि GET का सिंटैक्स अलग है, पोस्ट का सिंटैक्स अलग है, कुछ ऐसे डील नहीं है। आपको बस करना क्या है, यहाँ पे GET को काटना है, इसकी जगह लिख दो पोस्ट, कंट्रोल एस कर देते हैं, प्रैक्टिस डॉट php में आओ और यहाँ पे कर दो आप पोस्ट। बस इतना सा चेंज किया हमने, मतलब बिल्कुल सिंटैक्स सेम है, बस नाम का फर्क है। लेकिन ये जो नाम का फर्क है ये बहुत ही बड़ा रोल प्ले करता है। क्या है अभी आप समझ जाओगे। मैं कंट्रोल एस करता हूँ, यहाँ पे आता हूँ, रिलोड करता हूँ, यहाँ पे हमने इसको बैक लिया और अब हम करके देखते हैं हमारा कोड काम कर रहा है नहीं कर रहा। तो मैंने यहाँ पे लिखा राजेश, नाम चेंज कर देते हैं, पासवर्ड हमने कुछ भी डाला, सबमिट किया। तो अब यहाँ पे अभी डेटा नहीं आ रहा। I think मैंने कुछ गलती करी है, एक बार देख लेते हैं हमने क्या गलती करी है। तो बेसिकली यहाँ पे भी क्यों नहीं आ रहा था, क्योंकि मैंने गलती से कंट्रोल एस नहीं किया था। तो बस यहाँ पे हमें कंट्रोल एस कर देना है इसको, और यहाँ पे हमने ये सारी चीजें वैसे ही हैं, आप डिटो देखोगे सेम वही चीजें हैं। कंट्रोल एस कर देते हैं, यहाँ पे आते हैं, करते हैं रिलोड। अब मैं दोबारा से क्या करता हूँ, यहाँ पे डालता हूँ राहुल और मैं कोई भी पासवर्ड डाल देता हूँ, सपोज मैंने डाल दिया और मैं करता हूँ एंटर, तो यानी सबमिट। तो जैसे मैं सबमिट करता हूँ तो यूजर नेम राहुल, पासकोड ये आ गया। तो बेसिकली आपने देखा सिंटैक्स में कोई चेंज नहीं है, GET भी वैसे काम कर रहा है, पोस्ट भी वैसे काम कर रहा है, लेकिन अगर आप डिफरेंस देखोगे तो डिफरेंस बहुत ज्यादा है। अब डिफरेंस क्या है वो समझते हैं। अब सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं difference between get and post. देखो आप यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान देंगे तो आप नोटिस करेंगे, मैं यहाँ पे हाईलाइटर ले लेता हूँ थोड़ा सा।
अब यहाँ पे देखो, जब मैं बात करूँ GET की और अगर हम बात करें POST Method की, तो जो GET है वो थोड़ा सा हार्मलेस है। क्यों है, इसका रीजन आप समझिए। सबसे पहली चीज जो कि प्रैक्टिकल के बेसिस पे मैं बताऊं वो है इसकी विजिबिलिटी। मतलब अगर मैं बात करूं GET मेथड की, तो GET मेथड में अगर आपने नेम या पासवर्ड जो भी चीजें लिखी है, जब वो रिफ्रेश होती है तो ऊपर ब्लॉक में वो दिख जाता है। जबकि अगर हम बात करें POST Method की, तो उसमें जो डेटा है वो वहां पे कॉन्फिडेंशियल रहता है, वो डेटा नहीं दिखता है। अब ये चीज आपको क्लियर नहीं हुई होगी, मैं विद प्रैक्टिकल आपको शो करता हूँ। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पे सबसे पहले लेता हूँ GET मेथड, ठीक है, ध्यान देना बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। हमने यहाँ पे लिखा GET और मैं इसे कंट्रोल एस कर देता हूँ यहीं पे, और यहाँ पे बस पोस्ट को हटा के मैंने यहाँ पे दे दिया GET, ठीक है, सिंपल इतना सा मैंने यहाँ पे चेंज किया है, GET मेथड यूज कर रहे हैं। यहाँ पे आते हैं, रिलोड करते हैं और मैं इसको बिल्कुल बैक ले लेता हूँ। यहाँ पे मैंने इसे किया कंट्रोल एस, यहाँ पे आते हैं, रिलोड कर देते हैं, यहाँ पे डेटा डालते हैं। मैंने लिखा राहुल और पासवर्ड में जो भी लिख रहा हूँ वो आपको अभी नजर नहीं आ रहा, राइट, नहीं दिख रहा है यहाँ पे। यहाँ पे ध्यान देना यूआरएल पे, अभी यूआरएल पे कोई भी पासवर्ड नहीं दिख रहा, लेकिन जैसे मैं सबमिट करता हूँ तो आप यहाँ पे देखो, मैं इसको थोड़ा बड़ा करके शो करता हूँ कि यहाँ पे मेरा यूजर नेम शो कर रहा है कि मैंने यूजर नेम राहुल लिखा था, और जो पासकोड है वो, यानी जो पासवर्ड मैंने डाला वो यहाँ पे पासवर्ड लिख के आ रहा है। मतलब जो मेरा यहाँ पे आउटपुट है वो मुझे यहाँ पे यूआरएल में भी दिखाई दे रहा है। तो प्रॉपर सिक्योरिटी को तो ये फॉलो नहीं कर रहा। अगर वो पासवर्ड है, कॉन्फिडेंशियल डेटा है, तो वो यहाँ पे नहीं दिखना चाहिए, जो कि एक बहुत बड़ा इशू होता है GET मेथड के साथ। इसी की जगह अगर हम POST Method को यूज करते हैं तो यहाँ क्या होता है, ध्यान देना। यहाँ पे हम GET को हटाते हैं, मैंने GET हटाया, मैंने यहाँ पे लिखा पोस्ट, ठीक है, हमने सिंपल क्या डाल दिया यहाँ पे, पोस्ट डाल दिया, और इसको कर देंगे कंट्रोल एस। यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे भी मैंने क्या किया, पोस्ट डाल दिया, कर दिया कंट्रोल एस, ठीक है। यहाँ पे आए, बैक चलते हैं, रिलोड कर देते हैं। अब यहाँ पे सेम वही चीज कर रहा हूँ, मैंने नाम लिखा और पासवर्ड में लिख रहा हूँ जो कि अभी आपको नहीं दिखाई दे रहा, ठीक है, यहाँ पे शो नहीं हो रहा। जब मैं इसे सबमिट करूंगा तो आप यहाँ पे देखो कि यहाँ पे पासवर्ड कोड शो कर रहा है बिकॉज ऑफ प्रैक्टिकल, लेकिन अदरवाइज ये क्या होगा कि दूसरा पेज खोल देगा, लेकिन यूआरएल पे यहाँ पे डेटा नहीं शो कर रहा। फर्क आप समझ पा रहे हो कि जो हमारा यूआरएल है वहां पे GET मेथड जो है वो पासवर्ड को शो कर रहा था, जबकि यहाँ पे पासवर्ड हमारा जो POST Method है उसमें शो नहीं हो रहा। इसके साथ ही बात करें और भी डिफरेंसेस की, सिक्योरिटी पर्पज से जो GET मेथड होता है इसमें भी बताया गया है कि जो GET मेथड है वो लेस सिक्योर होता है compare to post because of the part of the URL, जो मैंने अभी आपको यूआरएल का एग्जांपल दिया, और POST Method जो है वो उसके बिहाफ पे ज्यादा बेटर होता है। इसके अलावा जो डेटा टाइप की हम बात करें, अगर डेटा लेंथ की बात करें तो इसमें क्या है कि ओनली आस्की कैरेक्टर्स ही अलाउड होते हैं। आस्की कैरेक्टर्स आप गूगल पे सर्च करोगे जीरो टू नाइन, और इसके अलावा जो एबीसीडी कैरेक्टर्स हमारे वो सब होते हैं, मतलब लिमिटेशन है। लेकिन इसमें आपको कोई लिमिटेशन नहीं है, इसमें बाइनरी डेटा भी अलाउड होता है। तो POST Method उस बिहाफ पे भी GET मेथड से बेटर है।
इसके अलावा हिस्ट्री के बिहाफ पे हम बात करें तो parameters remains in browser history, मतलब GET मेथड से जो काम आप कर रहे हो, डेटा को आप रिट्रीव कर रहे हो, उसमें आपकी ब्राउजिंग हिस्ट्री रह जाती है। लेकिन यहाँ पे POST Method की अगर हम बात करें तो उसमें हमारे हिस्ट्री सेव नहीं रहती, तो डेटा आपका कॉन्फिडेंशियल यानी कि सेफ रहता है। इसके अलावा एक और पॉइंट आप देखोगे जो कि है कैश। बेसिकली जो भी आपने नेट सर्व किया है उसकी जो हिस्ट्री रह जाती है वो आपका कैश मेमोरी होता है, मतलब जो भी आपने उस पर काम किया है वो आपका कैश होता है। तो यहाँ पे भी क्या है कि can be cached not cached, ठीक है। इसके अलावा ये बुकमार्क किया जा सकता है, ये बुकमार्क नहीं किया जा सकता। तो बेसिकली अगर आप कभी भी पासवर्ड रिलेटेड फॉर्म बना रहे हो और उसमें आप डेटा को जो है कॉल कर रहे हो तो उसके लिए हमेशा आपको POST Method ही यूज करना चाहिए, GET मेथड यूज नहीं करना चाहिए। सो आई थिंक इसका जवाब आपको मिल गया होगा कि कौन सा ज्यादा सिक्योर है। जो POST Method है वो ज्यादा सिक्योर है कंपेयर टू GET मेथड। इसके अलावा अगर हम आज की इस वीडियो की बात करें तो हमने ये समझा कि GET और POST Method का क्या यूज है, और इसका अगर हम php के ट्यूटोरियल्स में बात करें तो अभी तक जितनी भी वीडियोस आपने देखी उनमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टर्म यही है, क्योंकि मेन तो आप इसी चीज के लिए सीख रहे हो कि आप एक वेबसाइट डेवलप कर सको, और वो डेवलप करने के लिए आपको इस टर्म के बारे में जरूर पता होना चाहिए। इसके साथ ही हमने GET और पोस्ट के बीच में जो इतना बड़ा डिफरेंस था इसे हमने समझा, कौन सा ज्यादा सिक्योर है उस टर्म को भी हमने समझा, और जितनी भी चीजें थी उनको हमने प्रैक्टिकल करके देखा। आशा करता हूं दोस्तों ये जो वीडियो है वो आपको प्रॉपर तरीके से क्लियर हुआ होगा। आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम आईडी है मेरी है चौधरी 1996 ऑफिशियल, आप इस पर मुझे फॉलो कर सकते हैं। चैनल पे अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। फिलहाल इस वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।